गोरी ये क्या हो गया तुम क्यों अपनी जान लेना चाहती हो अब तो हमारी शादी भी तय हो गय थी इसलिए मरना चाहती हूँ तक ही तुम्हारे साथ शादी करने से बस सको पासी की सदा पाने वाले से मि उसकी आख ही एक्छा पूछी जाती है मगर तुम्हारी पिताजी ना तो मेरी पहली एक्छा पूछी ना आखरी क्यों उन्होंने मुझे पान पोस कर बढ़ा किया तो क्या वो जो भी फैसला करेंगे मान लू क्या मेल है तुम्हारा मेरा मैं पढ़ी लिखी तुम्हान पढ़दवार कोई पहचान कोई आजन्टिटी है तुम्हारी अपने ही घर में एक नौकर की तरह रहते हो तुम्हारी जमानी में पैदा होकर पुराने जमानी की जिन्दगी ची रहे हो तुम्हारी क्या कहूंगी मैं अपने पड़े लिखे दोस्तों से कि जिससे मैंने शादी की है उसे जिन्दगी की हिस्ट्री जोग्राफी नहीं मालो जैसा पैदा हुआ था वैसा ही है सिर्फ कद बड़ा हो गया है और कपड़ी पहनने लगा है तो मतलब तुम्हें हीरा से प्यार नहीं है गोरी प्यार तो इंसान जानवर उसे भी करता है तो क्या उनसे शादी कर ले मुझे पता होता कि तुम्हारे पतार ये अपने अहसान की बदले में मेरी शादी तुम से खराएंगे तो में अपने ममी पापा की मरने की बात तुम्हारे घर में नहीं रहती कि से नाथ आश्रम पचलिए लिए बस अब और कुछ कहने की सुरत नहीं पिता जी को शायद तुम पर भरोसा था कि तुम उनकी बात नहीं ठालोगे, इसलिए उन्होंने तुम्हारी इच्छा नहीं पुछे अच्छा हुआ ये बात तुमने मच से कह दी पिता जी से कहती तो उनको दुख होता सारी जिंदगी पच्छताते की और अधी तुम्हारी मरसी जाने बगएर उनने फैसला कैसे देदीया तुम्हा तुममसे से शादी नहीं करना चाहती मत करो मैं पिताजी से कह दोहें कि मैं गौरी से शादी नहीं करना चाहता मैं उनकी नज़रों में वैस्onigium कि ङराऊ लेकिन तुम किसी की नजर में करो ये, ये मुझसे परदाश्ट नहीं होगा जो को रिया, ही, ही, ही रहा तुमारे रास्ते सर्ट के वोई हुआ जिसका हमें शक्त है, कभी न दिखाई देने वाला फगवान हमें हर रंग में नजर रहता है, वगर इस नालाइक का कोई भी रंग हमारी समझ में नहीं आता है हीरा, क्या हुआ, तुमने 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 कोई सभाई मत मगना हमें इस से सिप एक सवाल पजवाब चाहिए, ये कोई से शादी करेगा या नहीं नहीं उस दिन से हीरा बाप के लिए बेगाना हो गया उसे गोरी को पिताजी की नजरों में गिरने नहीं दिया लेकिन खुद गिर गया ठाकुर काका ने बिना सच्चाई जाने, हीरा की आखों के सामने गोरी की शादी किसी और से कर दी हीरा ने प्यार कर दिया तो जलाया था अगर बेचारी के हाथों में सिर्फ अंधेरा ही आया मेरी तुमसे एक विंती है अगर तुम हीरा के घाव नहीं भर सकती तु कम से कम उने कुरेदना भी मत मिन्रा, मैं ऐसे तुम पर बहुत चीखा, चिलाया, गदे की तरह काम करवाया तो मुझसे नारास तो नहीं हूँ ना कैसी बातें कर रहे हैं सर, आप तो मेरे बड़े भाई है और वैसे भी अगर मुर्गी चूजे को लाट मार दे तो चूजा नारास थोड़े होता है तुम कड़े क्यों बैठा ना नीचे नहीं उपर बैठो नहीं सर, आपके साथ बैठो, ठीजनी मेरी मजाल नहीं है तुमारे लिए प्रक बनाओ? नहीं साथ, आपके साथ बैठकर पीने की मेरी औकाद नहीं है चोड़ा यार, पीने पे जात और और औकाद थोड़ी देखे जाती आपकी इज़त की खाफिर पीराओ एक बार बता मिल्डर तुम पड़े लिखे हो मैनती हो फिर ये जिलत बड़ी खुलामी करके में जिन्दगी की मिट्टी पलीट क्यों कर रहे हो तो क्या करों बंदूख लेकर चांबल का डाकू बन गया है छै काम कर सकते हो款 क्या कोई काम कर सकते हो धंदा कर सकते हो फैसे नहीं तुम्सक्वे धेता हो है लो बड़ाय event यार मुझे निच्छईए यह कैसी लड़की जैसी है आरे वो दू मुझे ही मालू है यार तुम समझ रहों मैं क्या कहना चाहरा हूँ हाँ जालिम से पूछ कर बताऊंगा जालिम से को इस काम वाली का मर्द है मर्द कुछ दिर पहले एक दूसरे आजमी ने भी सही पूछा था तो जालिम सिंग ने उसके हाथ-पाउं काच रिये थी आजकाल जेल में है अथाईस तारीक वो छूट कर आ रहा है आजका तारीक है 26 परसो को जेल में है तो मिलटरी चल एक सिंगर अटे यह ना अने जल्दी गाच रहे जलाएगा कौन तेरा बाफ तो तू क्या खेरा था उस काम वाली लड़की के बारे में कि तूसके साथ क्या करना चाहता है तू कुछ बोला ला ना मूज से निकल गया है जान दरा बात में तू कर रहा है अले तू आगे मुझे कहता है कि गाउं की छोक्री के साथ मेरा काम करवा और उसके बाद तू कहता है कि गाउं के सब क्या है कि अविश रख साथ कुछ करना चाहता है अई तू मोग जो को इस तरागे लोग जाता है कभी कभी मतला राख थायाल दिल में कभी ना नमस्ते, नमस्ते नमस्ते वेलकम मोहन वेलो बरा वेलो चलो Namaste कैसी हो? अच्छी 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 लीजी ना लीजी काल लीजी लीजी काल अबस्ट नमस्ट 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 भाई यह मेरी नरंद उशा है यह अमेरिका में थी अब आई है तो आप लोगों से मिलबाने के लिए लाई है यह करन यह बरन भी अनमस्टिया अरे हीरा, जी बही है, बही हाँ दो खोड़नें दो, please, excuse me, भाभी, ये कौन है, इनसे तो हमें इंट्रड्यूस ने कराया, ये कोई वी आई पी नहीं है, जिन से तुम्हारा इंट्रड़क्शन कराया जाए, किसी काम के लाइक नहीं है ये, इसलिए नौकर की तरह जी रहा है थैंक यू, हीरा जी, एक मिनुट रुकिए, माधुरी, कविता, रानी, जरा यहां आना, मैं आप लोगन से कह रहे थी न, एक इंपॉर्टन्ट आदमी से मिलवाती हूँ, यही है वो, हीरा ठाकुर, हीरा जी, ये मेरी सहलिया है, माधुरी, कविता, रानी, सीता, ये देखने में जितने सिंपल है, उतनी ही बड़ी हस्ती है इनकी, अगर हम लोग किसी को भीग देंगे, तो क्या देंगे, रोटी, पैसा, कपड़ा, ये ज़्यादा से ज़्यादा, उसे अपने घर में बालेंगे, लेकिन ये वो इनसान है, जिन्होंने अपने सपने, अपने महान है ये, आप जाएए ना, आओ, आम चलते हैं, क्या बात है गौरी, दीदी, ये कौन है, ये अपने उर्मिला की ननद है, आयेस कर रही है, ओ, इसलिए इतना कड़ रही है, सड़ो मर्कर मांगते, शिरे शावाद शाधिजे, श्रने तंपके जाकि आओरी, ना, आये नामास करें,